इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. ड्रेकलाइड XR 120 टैबलेट एक दवा है जिसका इस्तेमाल वयसकों में टाइप 2 डाइबिटीज मिलिटस के इलाज के लिए किया जाता है. यह सलफिनीलूरिया नामक दवाओं के समूह से संबंधित है और मधुमेह वाले लोगों में रक्ट शरकरा के स्तर को नियंत्रत करने में मदद करता है. यह मधुमेह की गंभीर जटिलताओं जैसे गुर्दे की क्षती और अंधापन को रोकने में मदद करता है. ट्रेकलाइट XR 120 टेबलेट अकेले या अन्य दवाओं के साथ निर्धारित किया जा सकता है. इसे भूजन के साथ लेना चाहिए. सबसे अधिक लाब पाने के लिए इसे नियमित रूप से प्रतीक दिन एक ही समय पर लें. आपका डॉक्टर टेग करेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर इसके काम करने के तरीके के अनुसार बदल सकता है. भले ही आपको अच्छा लगे या आपका बलड शुकर लेवल नियंत्रित हो इस दवा को लेते रहें. यदि आप अपने चिकित्सक से परामर्ष के बिना इसे रोक देते हैं, तो आपके रक्त शरकरा का स्तर बढ़ सकता है और आपको गुर्दे की क्षती, अंधापन, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान का खत्रा हो सकता है. याद रखे कि यह एक उपचार कारेक्रम का केवल एक हिस्सा है जिसमें स्वस्थाहार, नियमित व्यायाम और आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए. आपकी जीवनशेली मधुमे को नियंतरत करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है. इस दवा को लेने के सबसे आम दुश्प्रभावों में अपच और पेट खराब होना शामिल है. यह निम्न रक्ट शरकरा के स्तर यानि की हाइपोग्लाइसीमिया का कारण भी बन सकता ह है. सुनिश्चित करें कि आप निम्न रक्ट शरकरा के स्तर जैसे पसीना, चक्कराना, सिर्दर्द और कपकपी होने के संकेतों को पहचानते हैं और जानते हैं कि इससे कैसे निपटना है. इसे रोकने के लिए नियमित भोजन करना महत्वपूर्ण है और हमेशा आपने एक तेज अभिनेस रोज जैसे शरकरा युक भोजन या फलों का रस रखना चाहिए. शराब पीने से आपके निम्न रक्ट शरकरा के स्तर का खत्रा भी बढ़ सकता है और इससे बचना चाहिए. कुछ लोगों को लग सकता है कि उन्होंने इस दवा से वजन बढ़ाया है. यदि आपको टाइप एक डाइबिटीज मिलिटिस है, यदि आपको डाइबिटिक कीटो एसिडोसिस यानि की आपके रक्ट में एसिड का उच्छ स्तर है या यदि आपको किड्नी या लीव की गंभीर बीमारी है तो आपको इसे नहीं लेना चाहिए. इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको कभी हिर्दे रोग, थाइरोइड रोग या कुछ हॉमोनल स्थितियां हुई हैं. ये उप्यूक्त नहीं हो सकता है. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेन लगता है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. पाद.